नमस्कार, मैं धीरज आपका स्वागत करता हूं hegdeinvestmentacademy में। दोस्तों, आप ये चीज़ तो जानते हैं कि हमारे जो चैनल है यहाँ पे हम इन्वेस्टरों को, इक्विटी mutual fund इन्वेस्टरों को मोटिवेट करते हैं, उन्हें एक ऐसी क्लैरिटी देते हैं, उनको एक ऐसा रोड मैप देते हैं जिससे उनको आइडिया आ जाता है कि क्यों उनको उनके investments में स्टिक करके कंसिस्टेंटली डटे रहकर आगे बढ़ते रहना चाहिए। और आज भी दोस्तों मैं आपको एक ऐसी स्टोरी सुनाना चाहता हूं जिससे आपको ये आइडिया आ जाएगा कि क्यों आपको आपके investments में डटे रहना चाहिए। एक बार दो मेंढक खेलते कूदते एक दूध के बर्तन में जाके गिर जाते हैं। ये जो बर्तन है भरा हुआ रहता है दूध से और काफ़ी बड़ा रहता है, डीप रहता है। तो काफ़ी मेहनत करने के बावजूद भी दोनों आ, उस दूध के बर्तन से बाहर नहीं निकल पाते, छलांग नहीं मार पाते। तो काफ़ी देर तक मेहनत करते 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 एक जो मेंढक रहता है वो थक जाता है, वो गिव अप गिव अप कर लेता है और वही डूबकर मर जाता है। जो दूसरा मेंढक रहता है वो हाथ पैर मारते रहता है, मारते रहता है, मारते रहता है, दूध फटने तक भी हाथ पैर मारते रहता है, मारते रहता है, मारते रहता है और उस दूध में हाथ पैर मारने की वजह से मक्खन बन जाता है दोस्तों। उस मक्खन में वो फिर जंप मारकर वहाँ से बाहर निकल जाता है। सो मैं आपको अभी मॉरल ऑफ the story तो नहीं बताना चाहता हूँ, आप तो समझदार हो, समझ गए होंगे। मैं अभी आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये स्टोरी हम हमारे investments में कैसे अप्लाई करें, इसकी जो लॉजिक है वो हम हमारे investments में कैसे अप्लाई कर पाए। देखिए दोस्तों, सितंबर 2010 में करीब करीब कुछ 42 लार्ज कैप mutual funds उस ज़माने में हुआ करते थे। तो मान के चलते एक व्यक्ति जिन्होंने दस हज़ार रुपये की मंथली एसआईपी स्टार्ट की होती किसी एक लार्ज कैप फंड में, और वहां से तीन साल तक कंसिस्टेंटली 36 मंथ्स तक उन्होंने इन्वेस्ट किया होता, तो उनकी इन्वेस्टमेंट वैल्यू हो गई होती थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड रुपीस। और सितंबर 2013 की ये बात है, ये इन्वेस्टमेंट तीन लाख साठ की जो वैल्यू थी उसकी उस टाइम पे, वो थी थ्री लाख फोर्टी एट थाउजेंड। जी हाँ, ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज लॉस। सो जाहिर सी बात है दोस्तों, मन में क्या इमोशन डेवलप होता होगा, क्या बकवास इंस्ट्रूमेंट है एसआईपी। इक्विटी mutual fund में इतना वक्त देने के बावजूद भी, कंसिस्टेंटली इन्वेस्ट करने के बाद भी, इतना फीड करने के बाद भी बारह हज़ार का नुकसान। दोस्तों, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। मुझसे लोग उस टाइम पे कांटेक्ट करते थे, मुझे कहते थे कि मुझे एसआईपी बंद कर देना है, इससे बेटर है यार मैं बैंक एफडी में पैसे डालूँ, बैंक आरडी में डालूँ, कम से कम सात आठ परसेंट रिटर्न रिटर्न तो मिलेगा, क्लैरिटी तो रहेगी, कुछ सर्टेनिटी तो रहेगी। यहाँ पे तो नेगेटिव रिटर्न्स आ रहे हैं।
तो एज ए एडवाइज़र मैं उनको कन्विंस करने की कोशिश करता था। तो जो लोग कन्विंस हो जाते थे वो कंटिन्यू करते थे, जो नहीं होते थे वो एग्जिट करते थे। तो जो लोग कन्विंस हो गए थे, जो कंटिन्यू कर रहे थे, तो मान के चलते जो दस हज़ार रुपये के एस आई पी जो हमारी एग्जाम्पल है, जिन्होंने कंटिन्यू की, ठीक एक साल बाद, जी हाँ, सितंबर 2014 में, अब तीन लाख साठ उस टाइम तक था, तो और एक साल इन्वेस्ट करने के बाद वो इन्वेस्टमेंट वैल्यू हो गया चार लाख अस्सी हज़ार का। दोस्तों ये चार लाख अस्सी हज़ार का सितंबर 2014 के हिसाब से जो वैल्यू बन गया होता वो था सेवन लैक्स। जी हाँ, सात लाख रुपए की वैल्यू चार लाख अस्सी हज़ार इन्वेस्ट करने के बाद। सो अभी आप लिंक कर पा रहे, राइट? सो यही हमें समझना है, सिचुएशन कभी भी खराब हो सकता है, बट अगर आप हाथ पैर मारते रहेंगे ना, जीत आपकी होगी होगी, गारंटीड सक्सेस आपको मिलेगा। गिव अप नहीं करना है आपको। आपको तो ये मालूम है ना आप इन्वेस्ट क्यों कर रहे हो, क्या गोल रखकर आप इन्वेस्ट कर रहे हो, ये तो आपको मालूम है। तो क्यों विचलित होने दे रहे हो अपने मन को? मत होने दो, अपने गोल को याद करो और इस प्रॉब्लम में भी अपॉर्चुनिटी ढूंढो। अपॉर्चुनिटी तो है, जितना बाजार गिरेगा उतने सस्ते दाम में यूनिट्स एक्यूमुलेट होते जाएगी, फायदा तो आपका होगा ही होगा। बट प्रॉब्लम कहां पे है? विटामिन डी की कमी है। देखिए दोस्तों, मैं हमेशा मेरे काफ़ी वीडियो में बात कर चुका हूं, विटामिन डी क्यों आपको ज़्यादा से ज़्यादा अधिक मात्रा में अपने अंदर कल्टीवेट करना है, अपने बिहेवियर में, अपने एटीट्यूड में चाहिए ही चाहिए। क्यों? बिकॉज जब विटामिन डी, अच्छा जिन लोगों को विटामिन डी मालूम नहीं कि क्या है, let me tell you, vitamin D is discipline. जी हाँ, कंसिस्टेंसी। अगर आप डिसिप्लिन तरीके से एक अप्रोच रखते हैं ना अपनी investments की तरफ, तो आप काफ़ी अच्छी तरीके से you know invest करते रहते हो। और ये जो करेक्शन होता है, क्रैश होता है मार्केट का, इससे कुछ भी ये मतलब आपके बिहेवियर में कोई भी चेंज लाता ही नहीं है। तो यही चाहता हूं दोस्तों, ये स्टोरी के जरिए आज यही मैसेज पास करना चाहता हूं कि डटे रहना है, हाथ पैर मारते रहना है, कल जीत हमारी होगी ही होगी। सो विद दिस मैसेज दोस्तों, मुझे इजाज़त दीजिए, मुझे आज्ञा दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद मेरा ये वीडियो देखने के लिए। पसंद अगर आया रहेगा तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए, लाइक बटन भी हिट करना ना भूलें, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। This is Dhiraj signing out from Hegde investment academy. जय हिंद।